नवश्कार मैं हूँ सुक्रती रोय चैटर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है खाना और पानी की तरह इंसान की जिंदगी के लिए नींद भी बहुत जरूरी है आए दिन एक्सपर्ट हमें पर्याप्त नींद लेने की सलाह देते हैं अब इसी को लेकर एक डराने वाली स्टडी सामने आई है एक नई रिपोर्ट के मताबिक रात में अनिद्रा से परिशान या कम सोने वाले लोगों में डिमेंशिया नाम की बीमारी बढ़ने का खत्रा होता है इतना ही नहीं पर्याप्त नींद ना लेने की वज़े से कई ऐसे कारण भी उभर सकते हैं जिनसे इंसान की मौत जल्दी हो सकती है हावर्ट मेडिकल स्कूल के एक स्टडी के मताबिक सामने आय साक्ष ये बताते हैं हर एक रात की नींद हमारे जीवन के लिए जरूरी है ये ना सिर्फ हमारे नियूरोलोजिकल सिस्टम के लिए फाइदेमंद है बलकि मौत के जोखिम को भी कम करने में कारगर है एक्सपर्ट का कहना है कि नींद, डिमेंशी और किसी कारण से जल्दी मौत होने के बीच संबंद एक बड़ी चिंता का विश्य है स्टडी में ये पाया गया कि नींद से जुड़ी परिशानी का लगभग हर रात सामना कर रहे 44 प्रतिशत लोगों में कई कारणों से मौत का जोखिम बढ़ गया जबकि रात में अक्सर इस समस्य से जूजने वाले 56 प्रतिशत लोगों के जल्दी मरने का खत्रा होता है इसी तरह रात में लगातार नींद से जूजने वाले 50 प्रतिशत लोगों में डिमेंशिया का खत्रा हो सकता है जबकि रात में अक्सर नींद से जूजने के बाद मुश्कल से सोने वालों में इस बीमारी के बढ़ने का खत्रा रहता है वही सामाने तोर पर ये देखा जाए तो हमें रोजाना रात कम से कम साथ से दस घंटे की पर्याप्त नींद लेना बहुत जरूरी है आप सब भी इस बात का खास ध्यान रखें और अपनी सेहत के लिए अच्छी नींद जरूर लें उमीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें